बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की, बोलो श्री सतगुरु महाराज की। प्राणधार आत्म संबंधी सुंदर साथ जी, कल की चर्चा में हमने सन्यासियों के दस नाम और उनकी विधियों को सुना, उनकी पद्धति को सुना और उन पद्धतियों को सुन करके श्री जी ने क्या प्रत्युत्तर दिया उसको सुना। अब दस नाम सन्यासियों के पश्चात छह दर्शन के आचार्य अपनी अपनी पद्धति अथवा अपने अपने दर्शन की विशेषता रखने के लिए सामने आते हैं। जैसा कि हमने कल भी सुना कि छह दर्शन भिन्न भिन्न विषय नहीं है अथवा एक दूसरे के विरोधी नहीं है, बल्कि सृष्टि बनने के भिन्न भिन्न कारणों की व्याख्या में ये दर्शन की रचना हुई है। जैसा कि मैंने कल उदाहरण भी दिया था कि मुख्य रूप से तीन कारण होते हैं, निमित्त कारण, उपादान कारण तथा साधारण कारण। जैसे हमें भोजन बनाना हो, भोजन बनाने में जो बनाने वाला व्यक्ति है, करता है, उसे निमित्त कारण कहा जाता है। जिन जिन सामग्रियों का प्रयोग किया जाता है भोजन बनाते हुए, उन सामग्रियों को उपादान कारण कहा जाता है। तथा इसके अतिरिक्त पुरुषार्थ, ज्ञान, समय, ये भी उसमें कारण है। तो इन कारणों को साधारण कारण कहा जाता है। तो इसी तरह से साधारण कारण की व्याख्या में चार दर्शन है और एक दर्शन है उपादान कारण के संदर्भ में तथा एक दर्शन है निमित्त कारण के संदर्भ में। साधारण कारण तो जैसे मैंने पहले ही आपको बताया, समय है, पुरुषार्थ है, ज्ञान है इत्यादि।
तो उन छह दर्शनों के आचार्यों ने, यहाँ छह दर्शन के आचार्य का तात्पर्य ये मत समझिए कि जिन्होंने दर्शन लिखा उनकी बात हो रही है। दर्शन के जो रचयिता ऋषि हुए हैं वो तो अलग हैं। जैसे गौतम ऋषि से न्याय दर्शन लिखा गया, गौतम ऋषि ने न्याय दर्शन लिखा, पतंजलि मुनि ने योग दर्शन लिखा, जैमिनी ने मीमांसा दर्शन लिखा, व्यास जी ने वेदांत दर्शन लिखे, सांख्य दर्शन लिखा कपिल जी ने, कणाद ऋषि ने लिखा वैशेषिक दर्शन। तो ये जो लिखने वाले आचार्य हुए हैं, ऋषि हुए हैं, वो अलग हैं। हरिद्वार के कुंभ के मेले में जो शास्त्रार्थ कर रहे हैं, छह दर्शनों के प्रतिनिधि के रूप में अलग-अलग आचार्य हैं, वो अलग हैं। तो यहाँ सबसे पहले न्याय दर्शन के आचार्य सामने आते हैं। न्याय दर्शन जिनको गौतम ऋषि ने लिखा है। न्याय का अर्थ क्या होता है कि किसी भी वस्तु को वास्तविक तरीके से जानना ही वास्तव में न्याय है। हम न्याय को अंग्रेजी में हम जस्टिस कहते हैं। लोक व्यवहार में न्याय से तात्पर्य क्या है कि हर प्रकार के प्रमाणों से दोषी व्यक्ति को दोषी सिद्ध करना और जो निर्दोष है उसको निर्दोष सिद्ध करना और उसी के अनुरूप व्यवहार करना, दंड इत्यादि का विधान करना, इसी को तो न्याय कहते हैं। इसी तरह से न्याय दर्शन में भी हर विषय में प्रमाण इत्यादि की उपयोगिता बताई है, क्योंकि किसी भी वस्तु को, किसी भी विषय को ढंग से वास्तविक रूप में जानने के लिए तर्क की आवश्यकता होती है। बिना तर्क के और बिना प्रमाण के हम किसी भी विषय की तह तक नहीं पहुंच सकते। तो इसीलिए न्याय दर्शन में तर्क के विषय में बताया है, पंच अवयव के विषय में बताया है, और उन सभी तर्कों तथा प्रमाणों से परमाणु के विषय में बात बताई गई है न्याय दर्शन के अंदर। न्याय दर्शन के आचार्य का नाम, जैसा कि मैंने कहा, गौतम ऋषि हैं। उन्हें अक्षिपाद भी कहा जाता था। अक्षिपाद का मतलब क्या होता है? पाद मतलब पैर और अक्षी मतलब आंख।
ऐसा कहा जाता था कि इनके तो पैरों में भी आंख है। क्यों कहा जाता था? जैसे कभी-कभी हम चलते हैं, हम ध्यान नहीं देते, कभी गिलास में पानी रखा है, दूध रखा है, हमारे पैरों में लग करके वो गिर जाता है, तो हम बोलते हैं कि पैरों में आंख लगा ले, जबकि ऐसा हो नहीं सकता। तो गौतम ऋषि जो है वो एक एक वस्तु में इतना ध्यान से देखते थे, इतनी गहराई से देखते थे कि लोग सोचते थे कि ये जब चलते भी हैं तो क्या इनके पैरों में भी आंख होती है क्या? कोई भी विषय उनसे छूटता ही नहीं था। और वास्तव में जो न्याय के विषय में बात कर रहा हो, जो प्रमाण के विषय में बात कर रहा हो, तो उसकी दृष्टि ऐसी होनी भी चाहिए। तो ऐसे अक्षिपाद ऋषि ने न्याय दर्शन लिखा। उस न्याय दर्शन में प्रमाण के विषय में बताया है, तर्क इत्यादि के विषय में बताया है तथा परमाणुओं के विषय में बताया है। और साथ में जो नव्य न्याय है, नव्य न्याय मतलब न्याय दर्शन के जो नए आचार्य हुए हैं उन्होंने व्याख्या अलग ढंग से की है। उसमें दुख की 21 सीढ़ियां बताई गई है। अब जहां श्री जी, श्री जी के सामने जो आचार्य आए हैं न्याय दर्शन के, वे लगता है कि नव्य न्याय के आचार्य थे। अब उन्होंने क्या कहा कि नैयायिक दर्शन की भेदवाद विध आए, माया जीव ईश्वर त्रयी भिन्न अनादि सुहाए। न्याय दर्शन की दृष्टि से कह रहे हैं कि न्याय दर्शन भेद और वाद के सिद्धांत पर आधारित है। भेद मतलब भिन्न भिन्न। यहां भिन्न भिन्न क्यों बता गया है? क्योंकि कुछ दर्शन ऐसे हैं जो भेद के सिद्धांत को नहीं मानते, सबको एक ही रूप में मानते हैं। जैसे सर्वम खल्विदम ब्रह्म का जो सिद्धांत है उपनिषद वाला, वेदांत के जो अनुयायी हैं वो सबको ब्रह्म ही समझ लेते हैं, कण कण में ब्रह्म समझते हैं। अब यहाँ न्याय दर्शन के जो आचार्य हैं वो कहते हैं कि जो माया है वह सत्य है। हम सच्चिदानंद की बात करते हैं ना, तो जो माया है वह सत्य है, जीव है वह सत्य भी है और चेतन भी है, और जो ब्रह्म है वह सत्य भी है, चेतन भी है और आनंद भी है। तो तीन अनादि तत्व हो गए, माया, जीव और ईश्वर। और इन तीनों की विशेषता भिन्न भिन्न है, तीनों की विशेषताओं में भेद है। इसीलिए ये जो सिद्धांत है वो भेदवाद पर आधारित है। कह रहे हैं कि जो माया अथवा प्रकृति है वह केवल सत्य है, जीव सत्य और चेतन है तथा ब्रह्म सत्य, चेतन और आनंदमयी है। इस तरह से सत्य तो तीनों में आ गया।
अब सत्य किसे बोलते हैं? जो तीनों कालों में रहे, तीनों कालों में एक समान रहे। तो माया भी अनादि है उस हिसाब से, जीव भी अनादि है और ब्रह्म भी अनादि है, परंतु तीनों अनादि होते हुए भी तीनों की विशेषता भिन्न भिन्न होने से यह भेदवाद का सिद्धांत है। तो ये पहली बात। और दूसरा कह रहे हैं, बीस एक प्रणालिका सीढ़ी दुख की जौन, नाश होए तब सुख को प्राप्त होवे तौन। कह रहे हैं कि दुख की 21 सीढ़ियां हैं। यहां सीढ़ियां का मतलब कि 21 प्रकार से दुख की प्राप्ति होती है, ऐसा भी समझ सकते हैं। वो 21 प्रकार कौन कौन से हैं? पांच ज्ञानेंद्रियां हैं और छठा मन है, छह हो गए। तो छह इंद्रियां हो गई इस हिसाब से। छह इंद्रियों के विषय हो गए शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध तथा मन का जो विषय है वह है संकल्प। वैसे देखा जाए तो संकल्प विकल्प बोलते हैं, पर वे ये दोनों संकल्प ही है। और इस तरह से ये हो गए बारह, और इन छह विषयों का ज्ञान अठारह हो गए। फिर अब बचे तीन, तो जो तीसरा है वह है लौकिक सुख। लौकिक सुख भी दुख का कारण है। इस बात को तो हम मानते ही हैं, इधर से मानते हैं पर व्यवहार में नहीं मानते। अभी शायद परसों या उससे पहले की चर्चा में भी मैंने बताया था कि जो लौकिक सुख है वो दुख का कारण कैसे है। इस सुख को पाने के लिए भी, लौकिक सुख को पाने के लिए भी पहले दुखी होना पड़ता है, और ज्यादा मिल जाए तो भी दुखी होते हैं। कैसे? उदाहरण दिया था ना मैंने, जैसे मान लीजिए कि बिना भूख के भोजन करते हैं तो भोजन में स्वाद आता है? नहीं आता। तो हमें भोजन का आनंद, भोजन का आनंद तो नहीं कहेंगे, खैर भोजन का सुख लेने के लिए भी पहले भूख रूपी दुख से गुजरना पड़ता है। तो पहले भी दुख हो गया, और वही भोजन मात्रा से थोड़ी ज्यादा हो जाए तब भी दुखी करता है। तो पहले भी दुख है, बाद में भी दुख है। ऐसे किसी भी उदाहरण से आप समझ सकते हैं, पाने से पहले भी दुख है और पाने के बाद भी दुखी होना पड़ता है। तो लौकिक सुख को भी ज्ञानी जन जैसे विष मिश्रित दूध को दूध नहीं कहेंगे, विष ही कहेंगे, इसी तरह से दुख मिश्रित सुख होने के कारण इस क्षणिक सुख को भी दुख की ही संज्ञा दी है। तो ये जो लौकिक सुख हो गया वह भी दुख का ही साधन है। तो उन्नीस हो गए। बीसवां है दुख, दुख तो दुख हो ही गया, ठीक है। और इक्कीसवां है शरीर। ये शरीर ही तो हर प्रकार के दुख का मूल है।
और यहाँ शरीर दुख का मूल है, ये कहने का तात्पर्य ये है कि जब हम अपने आप को शरीर समझ रहे होते हैं तो दुख का कारण है, अन्यथा यही शरीर धर्म का साधन भी है, यही शरीर ब्रह्म प्राप्ति का साधन भी है, इसी शरीर से हम ध्यान भक्ति कर सकते हैं, तो इसको दुख का मूल कैसे कहेंगे? यहाँ दुख का मूल कहने का तात्पर्य है शरीर नहीं बल्कि शरीर भाव जो है वह दुख का कारण है। क्योंकि मनुष्य जो दुखी होता है, दुखी होने का मुख्य कारण है आशा अथवा आसक्ति। किससे? जिस भी विषय से वह आशा करता है वे सभी विषय शरीर तथा इस संसार पर ही केंद्रित होते हैं, जो कि दुख ही देने वाले हैं। इसलिए शरीर को दुख का साधन बताया गया है। तो ये दुख की 21 सीढ़ियां हो गई। श्री जी ने कहा न्याय दर्शन के आचार्यों को कि हे आचार्य जनों, आपने तो सत्य का विचार ही नहीं किया, यथार्थ सत्य का विचार ही नहीं किया। आप बताइए कि ये जो दुख की 21 सीढ़ियां हैं, तो ये कब होगा कि इन दुख की 21 सीढ़ियों को हम पार करें और शाश्वत सुख को पा जाएं? क्योंकि आपने दुख के विषय में तो बता दिया, पर सुख की प्राप्ति अथवा अखंड सुख की प्राप्ति कैसे होगी इसका उपाय नहीं बताया। जब जो चैतन्य जीव है, जिस शरीर पर बैठा हुआ है, वही प्रकृति के दुख के बंधन में है, तो सुख की प्राप्ति कैसे होगी? अथवा जो परब्रह्म आनंद का मूल है उस तक कैसे पहुंचेगा? अब इस प्रश्न का उत्तर इन आचार्यों के पास नहीं है। इसके बाद मीमांसा दर्शन के आचार्य आए। मीमांसा का अर्थ क्या होता है? मीमांसा का अर्थ होता है जानने की इच्छा। किसको जानना? विशेष रूप से जानने योग्य तो दो ही वस्तु है, एक स्वयं की पहचान और दूसरा है उस परब्रह्म की पहचान। यहाँ स्वयं की पहचान का तात्पर्य यह है, शुरुआती भी प्रश्न होते हैं कि धर्म किसे कहते हैं।
यहाँ से मीमांसा दर्शन की शुरुआत होती है कि अथा तो धर्म जिज्ञासा, धर्म की मीमांसा से शुरू होकर, क्योंकि अध्यात्म जगत की शुरुआत यहीं से होती है कि धर्म किसे कहते हैं, और अंत में पहुंच जाते हैं ब्रह्म कौन है अथवा ब्रह्म किसे कहते हैं। तो यहाँ जो मीमांसा दर्शन है, जिसको पूर्व मीमांसा भी कहा जाता है, इसमें धर्म के विषय में बताया है। अब प्रश्न यह है कि धर्म क्या है, तो इस मीमांसा दर्शन में विशेष रूप से शुरू से लेकर के आखिर तक कर्म के विषय में बताया है, कर्म रूपी धर्म। लेकिन यहाँ कर्म का मतलब ऐसा नहीं कि कुछ भी काम कर रहे हैं वो धर्म हो गया। जितने भी कार्य हैं उन सभी कार्यों में यज्ञ को सर्वश्रेष्ठ कर्म बताया है। यज्ञो वही श्रेष्ठतम कर्म। तो मीमांसा दर्शन में यज्ञ की वास्तविकता बताई गई है, और एक नहीं अनेक प्रकार के यज्ञ हैं, उन यज्ञों की वास्तविकता बताई गई है, और वास्तव में यज्ञ ही कर्म है। अब यहाँ यज्ञ का मतलब फिर ये मत सोचना कि अग्निकुंड में विभिन्न प्रकार के हविषा का हम हवन कर रहे हैं स्वाहा स्वाहा बोल करके, केवल वही यज्ञ नहीं है, वो तो एक द्रव्य यज्ञ है। द्रव्य यज्ञ अलग है, अतिथि यज्ञ अलग है, बलि वैश्वदेव यज्ञ अलग है, ब्रह्म यज्ञ अलग है। तो सभी यज्ञ को कर्म की संज्ञा दी है। तो मीमांसा दर्शन में कर्म की बात बताई गई है। लेकिन अब क्योंकि किसी के पास भी वह रितंभरा प्रज्ञा नहीं है, वह विवेक बुद्धि नहीं है, तो शाब्दिक अर्थों को लेकर के लोग तो सामान्य कर्मों को ही ब्रह्म समझ रहे हैं। यहाँ जो आचार्य आए श्री जी को क्या कह रहे हैं, तब मीमांसा दर्शनी बोले कर्म प्रधान, कारण कर्ता कर्म है कर्म इष्ट प्रमाण। कह रहे हैं कि महात्मा जी, सभी का जो कारण है वह तो कर्म ही है, और कर्म ही इष्ट है। इस संसार में कर्म की प्रधानता है, हमारे मत में कर्म की प्रधानता है, और हम युक्तियों से यह सिद्ध कर सकते हैं कि कर्म से ही कर्ता का अस्तित्व है, इसलिए कर्म ही हमारा इष्ट है। चाहे आप जीव बोलें, चाहे ईश्वर बोलें, ब्रह्म बोलें, जो कुछ भी बोलें, ये सब कर्म के ही रूप हैं। कर्म बिना कछु और नहीं, सदा अनादि अनूप। कर्म ही अनादि है, कर्म अनुपम है और कर्म के समान दूसरा कोई है ही नहीं। अब बताइए, ये कहना कि ब्रह्म में और जीव में क्रियाशीलता है, ये तो ठीक है, क्योंकि जीव भी चेतन है और ब्रह्म भी चेतन है। चेतन किसी न किसी प्रकार की क्रिया अवश्य करता है। जीव जो क्रिया करेगा उसको कर्म कहेंगे और ब्रह्म जो क्रिया कहेगा उसको हम कहेंगे लीला। ब्रह्म कर्म के बंधन में नहीं है, क्योंकि अगर वह कर्म के बंधन में है तब तो फल के बंधन में भी होना चाहिए। इसलिए ब्रह्म लीला करता है, जीव कर्म करता है, पहली बात। दूसरी बात, कर्म को अनादि नहीं कह सकते। कर्म की तो उत्पत्ति होती है। कर्म की उत्पत्ति कैसे होती है? मन और अहंकार के साथ जब इंद्रियों का संयोग होता है उससे कर्म की उत्पत्ति होती है। जैसे मान लीजिए कि हमें कोई भी कार्य करना है, जैसे उदाहरण के लिए खेत में खुदाई करनी है, कर्म है, पर अब तक वो कर्म किया नहीं है, इसका मतलब शुरुआत नहीं हुई है ना, अभी शुरुआत नहीं हुई, इसलिए इसको अनादि तो कह ही नहीं सकते। अब शुरू की जाएगी तो वो ये तो आदि हो गई, और कुछ समय करने के बाद में ये कर्म समाप्त हो जाएंगे तो इसका अंत भी है। आदि और अंत दोनों होने से इसे अनादि और अनंत तो नहीं कहा जा सकता है। तो कर्म अनादि कैसे हो गए? कर्म की उत्पत्ति होती है मन और इंद्रियों के संयोग से। सबसे पहले जो करता है वह मन में संकल्प करता है, और उससे भी पहले अहंकार होता है। अहंकार का तात्पर्य यहाँ घमंड मत समझना, स्वयं के होने का जो अस्तित्व है वह भी अहंकार है, जिसे सूक्ष्म अहंकार कहते हैं। तो जब हमें स्वयं के होने का एहसास होगा, वह अहंकार हुआ। फिर मन में विचार आएंगे कि कोई भी कर्म करना हो तो उसके बाद कर्म अथवा क्रिया की जाएगी। तो कर्म की उत्पत्ति हो रही है और कर्म की समाप्ति भी हो रही है अथवा कर्म का लय भी हो रहा है। इसीलिए श्री जी ने कहा कि श्री जी बोले प्रश्न तब कर्म विषय है भ्रांत। कर्म के विषय में तो भ्रांति है, और ब्रह्म जो है वो अखंड स्वरूप है, सदा एक रस है। कर्म सदा एक रस नहीं होता है। आपने कहीं ना कहीं से कर्म की शुरुआत की है, कहीं ना कहीं तक पहुंचे हैं, और कभी ना कभी वो कर्म समाप्त होने वाला है। कर्म तहाँ उपजे खपे, स्थिरता उनमें नहीं। कर्म में स्थिरता नहीं है, ये तो उत्पन्न होता है और खत्म हो जाता है। और अहंकार मन को अमल, कर्म लगत है ताही। कर्म किसे कहते हैं? जो अहंकार और मन का अमल है। पहले अहंकार और फिर मन से जो विचार किया जाता है, इंद्रियों से जिसको किया जाता है, वह कर्म कहलाता है। अहंकार मन और जीव है।
जीव में अहंकार आता है और वह कर्म करता है। और जहां बात आई ब्रह्म की, तो ब्रह्म में तो मन की पहुंच ही नहीं है। कर्म मन के द्वारा है, पर ब्रह्म में तो मन है ही नहीं। हम क्या कहते हैं, यतो वाचो निवर्तन्ते अप्राप्य मनसा सह। ब्रह्म तक तो मन की पहुंच है ही नहीं। न तत्र चक्षुर्गच्छति न वाक गच्छति न मनो विदमो न विजानीमो। उस ब्रह्म तक ये आंख भी नहीं पहुंच सकती, शब्द भी नहीं पहुंच सकते, मन बुद्धि कोई भी नहीं पहुंच सकती। तो जो मन और बुद्धि की बात की जा रही है, मन और अहंकार की बात की जा रही है कर्म के करने में, वे तो ब्रह्म तक पहुंचे ही नहीं। इसलिए कर्म को ब्रह्म का स्वरूप नहीं कहा जा सकता है। और दूसरा, प्रत्येक कर्ता में क्रियाशीलता होनी चाहिए, होती है, पर इसके लिए क्रिया को अथवा कर्म को कर्ता से बड़ा नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि कर्ता पहले है तभी वह कोई ना कोई क्रिया कर रहा है जिसको हम कर्म कहते हैं। इसीलिए कर्ता की ही महत्ता है, कर्ता का ही महत्व है, पर जो कर्म है वह अनादि नहीं है, उसको ब्रह्म नहीं कहा जा सकता है। श्री जी कहते हैं माया ते पुनि रहित है ब्रह्म स्वरूप समान। जो ब्रह्म है वह तो माया से रहित है, शास्त्रों में भी ऐसा कहा गया है, पर आप तो ब्रह्म में ही कर्म का आरोप लगा रहे हैं कि ब्रह्म कर्म करता है। इस तरह से आप सभी आपसी खींचातानी में पड़े हुए हैं। सोचिए कि ब्रह्म को प्राप्त करने के लिए भी हमें कर्म से परे होना पड़ता है। जिसके कर्म क्षय हो जाते हैं उसकी दृष्टि ब्रह्म तक पहुंचती है, ऐसा कहा है। क्या कहते हैं? भिद्यन्ते हृदय ग्रंथि छिद्यन्ते सर्व संशया क्षीयन्ते चास्य कर्माणि तस्मिन दृष्टे परावरे। जिसके हृदयों की सभी ग्रंथियां समाप्त हो जाती हैं, अज्ञानमयी ग्रंथियां समाप्त हो जाती हैं, जिसके सारे संशय समाप्त हो जाते हैं और कर्मों के सारे बंधन समाप्त हो जाते हैं, उसकी दृष्टि ब्रह्म तक पहुंच सकती है। तो कर्म की पहुंच ब्रह्म तक कैसे हो गई? यहाँ कर्म के सारे बंधन का तात्पर्य यह है कि जब हम किसी भी प्रकार का कर्म करते हैं, उस कर्म का फल तो मिलता है, यदि फल की आसक्ति भाव से कर्म किया है तो, तो कर्म की आसक्ति से उसका फल मिलता है, और जैसा फल हमें प्राप्त होता है उसके आधार पर नए आशय बनते हैं और उसके अनुसार हम फिर अगले कर्म करते हैं। जैसे उदाहरण के लिए कि हमें आम खाने की इच्छा हुई, मान लीजिए कि हमने आम के विषय में सुना, कभी खाया नहीं है, पर किसी से सुना, सुन करके तृष्णा हुई और हमने ला करके खरीद करके आम खा लिए, एक बार आम खाने के बाद में उसकी जो तृष्णा है, उसका जो सुख है, क्षणिक सुख ही सही, पर चित्त में बस गया, उसको कहेंगे आशय। आसक्ति के आधार पर कर्म किया और उसकी आसक्ति बस गई, वो हो गया आशय, कर्माशय। और फिर हमने आम के पौधे को लेकर के लगा दिया। अब हम दूसरा जो कर्म कर रहे हैं, पहले तो खरीद के लाके खाने का एक कर्म किया, अब उसके आधार पर हम अगला कर्म क्या कर रहे हैं, अब हम उस पेड़ का, पेड़ की देखभाल कर रहे हैं, उसको बो रहे हैं, उसमें पानी लगा रहे हैं, जो कुछ भी कर रहे हैं। तो इस तरह से एक कर्म से दूसरे कर्म जुड़े हुए हैं, इनको कर्मों का बंधन कहा जाता है। तो जिसके ये कर्म के बंधन भी समाप्त हो जाते हैं, हृदय की अज्ञान की ग्रंथियां समाप्त हो जाती हैं, और जिसके सारे संशय समाप्त हो जाते हैं, उसी की दृष्टि ब्रह्म तक पहुंचती है। तो वह ब्रह्म कर्म के बंधन में नहीं पड़ सकता है। अब आगे सांख्य दर्शन के आचार्य सामने आए। सांख्य दर्शन के जो आचार्य हैं, वैसे जो लेखक हैं वो तो कपिल मुनि हैं। कुछ लोग सांख्य दर्शन को नास्तिक बताते हैं, क्योंकि सांख्य दर्शन में अधिकतर तत्वों की व्याख्या की है, परमाणुओं की व्याख्या की है, और तत्वों से किस तरह से सीक्वेंस में सृष्टि बनी उसकी व्याख्या की है। जैसे उदाहरण के लिए आज का जो भौतिक विज्ञान है, भौतिक विज्ञान अगर सृष्टि के विषय में बात करेगा तो जब सबसे पीछे जाएगा वह है गॉड पार्टिकल, और एक सिद्धांत है उसको कहते हैं बिग बैंग थियरी, जो एक विस्फोट हुआ प्रारंभ में और वहां से सृष्टि की रचना हुई, ऐसा बोलते हैं। पर विस्फोट किसका हुआ? बिना किसी परमाणुओं के तो विस्फोट हो ही नहीं सकता है। सांख्य दर्शन में उससे भी परे की बात की है, उससे भी पहले की बात की है। वैसे तो ब्रह्मवाणी में ये बात स्पष्ट रूप से बताई गई है सांख्य दर्शन के रहस्य को और विज्ञान के रहस्य को प्रगट वाणी में राज्य ने खोला है कि अब कहूँ मूल वचन प्रकार, जब नहीं उपज्यो मोह अहंकार, ना ही निराकार ना ही सुन, ना निर्गुण ना निरंजन, ना ईश्वर ना मूल प्रकृति, तादिन की कहूँ आपा बीती, निज लीला ब्रह्म बाल चरित्र, जाकी इच्छा मूल प्रकृति। अब वहां से परब्रह्म की इच्छा जिसको कहते हैं मूल प्रकृति, फिर मूल प्रकृति मोह अहम थे उपजे तीनों गुण। मूल प्रकृति से मोह तत्व की रचना होती है, फिर अहंकार की रचना होती है, महत्त्व की रचना होती है, उससे तीनों गुणों की रचना होती है। तीनों गुणों की जो साम्य अवस्था है उसको प्रकृति कहते हैं, सत्व रज। अब सांख्य दर्शन शुरू होता है, सत्य रज, सत्व रज तमसम साम्य अवस्था प्रकृति।
प्रकृतेर महान, प्रकृति से महतत्व, महतो अहंकार, फिर अहंकार से पंच तन्मात्राओं की उत्पत्ति होती है। पंच तन्मात्रा में सबसे पहले आकाश के परमाणु, आकाश से वायु, आकाशाद वायु, वायु अग्नि, अग्नेः आपः, अद्भ्यः पृथिवी, पृथिव्याम अन्नम, फिर अन्न से औषधियां। इस तरह से एक एक स्टेप बाय स्टेप सांख्य दर्शन में और कुछ उपनिषदों में भी इसका वर्णन किया गया है, बिग बैंग थियरी से भी पहले का। हाँ, गलती हमारी है कि हमने पढ़ा नहीं है। हम तो उस बात को मानेंगे जो चार्ल्स डार्विन ने बोल दिया हो, लेनिन ने बोल दिया हो, स्टीफन हॉकिंस ने बोल दिया हो, पर हमारे ऋषियों ने जो बात पहले ही बता रखी है हम उन बातों को नहीं मानते। हाँ, यही सिद्धांत बाहर का कोई व्यक्ति लेकर के आता है तो हम कहते हैं कि देखा उस वैज्ञानिक ने इतना बड़ा सिद्धांत बता दिया, जबकि ऐसा नहीं है। हमारे ऋषियों ने ये सारी बातें पहले ही बता रखी है। तो जो सांख्य दर्शन है इसमें तत्वों का प्रकृति के साथ किस तरह से मेल होता है और कैसे सृष्टि बनती है उसके विषय में निश्चयात्मक बात बताइए। निश्चयात्मक का मतलब उसमें कोई दो राय ही नहीं है, क्योंकि जो संख्या होती है ना, संख्या जो है वो निश्चयात्मकता का प्रतीक है। जैसे आपने कहा कि मुझे बहुत भूख लगी थी और मैंने कुछ रोटियां खाई, कुछ निश्चित है इसमें? क्या निश्चित है? कोई निश्चित नहीं। लेकिन जहां आपने संख्या लगाई कि मुझे बहुत भूख लगी थी और मैंने चार रोटी खाई, निश्चित है। जहां संख्या लगती है वह निश्चितता का प्रतीक होता है। तो जो सांख्य है, सांख्य का अर्थ है निश्चयात्मक ज्ञान। हम जहां भी नंबर लगाते हैं ना, साइकोलॉजिकल रूप से भी, मानसिक रूप से भी, वो बातें ऐसा लगता है कि हाँ बिल्कुल परफेक्ट है। जिसकी बातों में हम नंबर्स देखते हैं, फिगर्स देखते हैं, उन बातों को हम जल्दी से पकड़ लेते हैं, क्योंकि हमें ऐसा लगता है कि ये निश्चित है। जैसे मैं आपको बताऊं कि आज से बहुत समय पहले सृष्टि बनी, आप ध्यान नहीं देंगे क्योंकि आपको पता ही नहीं, बहुत मतलब कुछ भी हो सकता है। मैंने कहा कि आज से एक अरब छियानबे करोड़ आठ लाख तिरपन हजार एक सौ तेईस वर्ष पूर्व सृष्टि बनी, निश्चित है, ठीक है। तो जहां संख्या आती है वो निश्चयात्मकता हो जाती है। इसीलिए जो सांख्य दर्शन है उसका भाव है निश्चयात्मक ज्ञान, कि किस तरह से पदार्थों का प्रकृति के साथ मिलन होकर के अथवा विक्षोभ होकर के सृष्टि बनती है, उसका ज्ञान सांख्य दर्शन में दिया गया है कि जो ब्रह्म है वह क्या है, जो प्रकृति है वह क्या है और किस तरह से सृष्टि बनती है। लेकिन अब जो मध्यकाल में ज्ञान का लोप होता गया तो लोगों ने इसको ढंग से समझा ही नहीं कि उसमें लिखा क्या हुआ है, इसलिए अपने हिसाब से, अपनी समझ के हिसाब से पौराणिकता उसमें भी घुसा दी। अब यहाँ जो सांख्य दर्शन के आचार्य हैं वो क्या कह रहे हैं कि प्रकृति पुरुष जब मिलत है, जगत प्रगट जब तब होए, भिन्न भय मिट जात है, हमरो मत यह सोए। कह रहे हैं कि जब प्रकृति और पुरुष का मिलन होता है, अब इन्होंने क्या सोचा कि जैसे स्त्री और पुरुष है, स्त्री और पुरुष के मिलन से, संयोग से आगे बालक की उत्पत्ति होती है, तो सृष्टि की उत्पत्ति को भी उन्होंने ऐसे ही बता दिया। प्रकृति स्त्री है, जो पुरुष है, जो ब्रह्म है वह पुरुष है, दोनों के मिलने से सृष्टि बनती है। ये कौन सी विचारधारा है? सांख्य दर्शन के जो उस समय के आचार्य थे, मैं ऐसा नहीं कहता कि सांख्य में ऐसा लिखा है, सांख्य में इस तरह की बात नहीं है। सांख्य में तो निश्चयात्मक रूप से एक के बाद एक सारी बातें बताई है, ये मिलने का, वियोग होने का कोई ऐसा प्रसंग नहीं है। ये क्या कह रहे हैं? प्रकृति पुरुष जब मिलत है, जगत प्रगट तब होए, भिन्न भय मिट जात है, हमरो यह मत सोए। हमारा ये मत है कि मिलने पर सृष्टि बनती है, अलग होने पर समाप्त हो जाती है। श्री जी कहते हैं कि आचार्य जी, एक तरफ तो आप कहते हैं कि प्रकृति और पुरुष मिलकर के संसार बना है, जो ब्रह्म है वह ब्रह्म कौन सा स्वरूप है? सच्चिदानंद स्वरूप। माया कैसी है? प्रकृति असत, जड़ और दुखमयी है। प्रकृति और पुरुष का मिलना तो ऐसे ही है जैसे सूर्य के रहने पर भी, सूर्योदय के होने पर भी अंधकार रहना। कहते हैं सूरज दृष्टि तिमर रहे यही बड़ो संदेह। श्री जी कह रहे हैं कि सूर्य के दृष्टि में भी अंधकार रह रहा है, इसमें बहुत संशय है, क्योंकि ब्रह्म जो है वह आनंदमयी है, चेतन और निर्विकार है, और जो प्रकृति है इसमें बिल्कुल उल्टी परिस्थिति है। प्रकृति निर्विकार नहीं है, प्रकृति में तो विकार है, प्रकृति में विकृति है। इसीलिए दोनों का मिलना किसी भी कीमत में, किसी भी हाल में संभव नहीं है। और दूसरा, आप प्रकृति और पुरुष दोनों को जब निराकार कहते हैं तो निराकार निराकार आपस में मिल कैसे सकते हैं? रूप रहे नहीं प्रकृति को, मिले कहाँ ए दोए। अब प्रकृति को भी आपने कोई रूप नहीं दिया, ब्रह्म को भी आपने निराकार कहा। तो जब दोनों निराकार हैं तो मिलते कैसे हैं और अलग कैसे होते हैं? वास्तव में प्रकृति किसको कहते हैं? निज लीला ब्रह्म बाल चरित्र जाकी इच्छा मूल प्रकृत। अक्षर ब्रह्म के चित्त में जो खेल बनाने की इच्छा उत्पन्न होती है उसको मूल प्रकृति कहते हैं। और मूल प्रकृति से क्या होता है? मूल प्रकृति मोह अहम थे उपजे तीनों गुण। मूल प्रकृति से मोह तत्व, फिर अहंकार की उत्पत्ति होती है और उससे तीनों गुण बनते हैं। फिर तीनों गुणों से आगे कारण प्रकृति बनती है और उससे फिर पांचों तत्वों की रचना होती है। सो पांचों में पसरे हुई अंधेरी चौदह भवन। इस तरह से पांच तत्वों की रचना होती है और ये जो चौदह लोकों से युक्त भवन अथवा ब्रह्मांड बनता है। अब जब श्री जी ने इस तरह से प्रश्न किया, सांख्य दर्शन के आचार्य के पास इसका कोई जवाब नहीं है। अब वैशेषिक दर्शन के आचार्य सामने आते हैं। जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि सामान्य कारण, उपादान कारण और निमित्त कारण होते हैं। सामान्य कारण में से एक कारण समय भी है। आपके पास सारी सामग्री उपलब्ध हो, बनाना भी आता हो कोई पदार्थ, लेकिन समय नहीं है तो आप नहीं बना सकते। बिना समय के कुछ हो ही नहीं सकता है। तो इस संसार को बनने में जितने भी तत्व इत्यादि हैं उसके साथ साथ में समय का भी हाथ है। जैसा कि मैंने पहले ही कहा ना, इस सृष्टि को यहां तक पहुंचने में, जैसे सबसे पहले जब परमाणु में विक्षोभ हुआ, जब वो एक परमाणु था, परमाणु की जो संख्या जब एक होती है तो हम उसको हाइड्रोजन कहते हैं। परमाणुओं में जब विघटन होता है, टुकड़े होते हैं, जब परमाणुओं की संख्या दो होती है अथवा परमाणु की सघनता दो होती है, हम उसको कहते हैं हीलियम। जब सघनता तीन गुनी हो जाती है तो उसको कहते हैं लिथियम, फिर बेरिलियम, बोरन, कार्बन, नाइट्रोजन, इस तरह से परमाणुओं की सघनता के हिसाब से बढ़ते जाते हैं आगे। भौतिक विज्ञान के हिसाब से, जिसको हम आजकल केमिस्ट्री कहते हैं वैसे, तो उसके हिसाब से 118 तत्व हैं। हम आध्यात्मिक हिसाब से देखें तो हम पांच तत्वों में ही सबको समेट लेते हैं, जैसे हाइड्रोजन, हीलियम इत्यादि है, ऑक्सीजन इत्यादि, इन सबको हम वायु तत्व में ले लेते हैं। और जो स्थूल है उसको हम जल तत्व में लेते हैं, जो लिक्विड है उसको, और जो स्थूल है उसको पृथ्वी तत्व में ले लेते हैं। तो कुल मिलाकर के यहां तक पहुंचने में परमाणुओं में विघटन होते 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 यहां तक पहुंचने में आज जो स्थिति है, इतना बनने में एक अरब छियानबे करोड़ आठ लाख तिरपन हजार एक सौ तेईस वर्ष लगे हैं।
तो ये समय हुआ, बिना समय के नहीं हो सकता, कोई भी काम बिना समय के हो ही नहीं सकता। तो वैशेषिक दर्शन में उस समय की बात बताई गई है। समय को काल भी कहा जाता है। अब वेदों में एक सूक्त आता है, उसको काल सूक्त कहते हैं। लेकिन यहां जो काल सूक्त है उस ब्रह्म के लिए काल शब्द का प्रयोग किया गया है, पर वहां काल समय से नहीं है, क्योंकि वह ब्रह्म ही समय का भी कारण है। ब्रह्म न हो तो समय हो नहीं सकता, पर ब्रह्म तक समय की पहुंच नहीं है, इसलिए काल सूक्त में जितने मंत्र हैं उस ब्रह्म को समर्पित हैं। अब यहां वैशेषिक दर्शन के आचार्य कह रहे हैं, वैशेषिक दर्शन तब बोले, सबको मूल काल मत खोले, काल पाए उपजत है एही, ख्याल खिलावत सबको तेही। इस संसार में अथवा इस ब्रह्मांड की जो उत्पत्ति हुई है तो उसमें काल एक ऐसा फैक्टर है, ऐसा पदार्थ है कि काल के बिना कुछ हो ही नहीं सकता। वैसे देखा जाए वैशेषिक दर्शन में नौ द्रव्यों की बात हुई है। वैशेषिक दर्शन के जो नौ विषय हैं उनमें जैसे पांच तत्व हो गया, उसके बाद में काल है, दिशा है, दिशा मतलब डायरेक्शन जिसको हम कहते हैं, उसके बाद आत्मा और मन है। काल, दिशा, आत्मा और मन तथा पांच तत्व, ये नौ हो जाते हैं कुल। इन नौ द्रव्यों के विषय में वैशेषिक दर्शन में बात की है। तो अब यहाँ वैशेषिक दर्शन के जो आचार्य हैं, वैशेषिक दर्शन के सातवें अध्याय में एक सूत्र आता है, कारणेन कालः। इस सृष्टि का जो एक कारण है वह काल है। लेकिन कौन सा कारण? साधारण कारण। मैंने पहले ही कहा ना, तीन प्रकार के कारण होते हैं, साधारण, उपादान और निमित्त। तो साधारण कारण में से एक कारण है काल, उसके बिना कुछ नहीं हो सकता। लेकिन जो ब्रह्म है वह तो नित्य है, जहां नित्य है वहां काल नहीं हो सकता। काल हुआ तो वह नित्य नहीं रहा, समय हुआ। जैसे हम ब्रह्म को अनादि कहते हैं, अब आपको पूछा जाए कि ब्रह्म कब से है, क्या बोलेंगे? यदि आपने बोल दिया कि तब से है तो वो अनादि नहीं रहा, ठीक है, इसका मतलब तो उसकी रचना हुई है, उसकी सृष्टि हुई है। तो ब्रह्म जो है वो अनादि है, इसलिए काल की वहां पहुंच नहीं होती। अब यहाँ वैशेषिक दर्शन के आचार्य कह रहे हैं कि सबको खाए करत है नासा, यही रूप ब्रह्म को वासा। काल ही सबको अपने आप में विलीन कर लेता है, नाश कर लेता है, और ब्रह्म का रूप भी ऐसा ही माना जाना चाहिए। कहो श्रुति स्मृति के माही, काल तहां पहुंचत है नाही। अब श्री जी क्या कह रहे हैं कि वेदों में तो काल का नाश बताया है, काल रहित है ब्रह्म प्रकाश, जो प्रकाशवान ब्रह्म है वह काल से रहित है। वाणी क्या कहती है? काल आवत न कबू ब्रह्म भवन में, तुम क्यों न विचारो सोई। अखंड साई जो या में होता तो भंग ब्रह्मांड को न होई। ब्रह्म तक काल की पहुंच नहीं हो सकती है। जब वो अखंड है, चेतन है, सदा रहने वाला है, अनादि है, तो वहां काल की पहुंच कैसे हो सकती है? काल की उत्पत्ति होती है, एक समय ऐसा भी होता है जब समय भी नहीं रहता है। वेद क्या कहते हैं? ना सदा सिन्नो सदासित तदानिम नासिद रजो नो व्योमा परोयत किमावरी वह कुहकस्य सरमन नंभ किमासित गहनम गभीरम। जब व्यक्त प्रकृति भी नहीं थी, जब अव्यक्त प्रकृति भी नहीं था, उस समय क्या था उसकी बात मैं करता हूं। न मृत्यु आसित अमृतम न तरहि न रात्र्या अहन आसित प्रकृतः आनीद वातम स्वधया तदेकम तस्मादन्यः परः किम चनास। जिस समय मृत्यु भी नहीं थी, जिसको हम काल कह रहे हैं ना, मृत्यु भी नहीं थी और अमरत्व भी नहीं था। यहाँ अमरत्व का मतलब अनादिता की बात नहीं हो रही है, मृत्यु का विपरीत है ना, इसलिए उसको अमृतत्व कहा गया है। तो जब कुछ भी नहीं था, ब्रह्म तब भी था, तो इसलिए उसको काल का स्वरूप नहीं कह सकते। कहते हैं ब्रह्म माही उत्पत लय नाही, जो ब्रह्म है उसमें उत्पत्ति भी नहीं होती है और किसी का लय भी नहीं होता है। ब्रह्म तो त्रिगुणातीत है, सबते दूर रहत सब माही। ब्रह्म अपने निज स्वरूप से सबसे अलग है और सत्ता के स्वरूप से सबके अंदर भी रहता है, इसीलिए वह काल से भिन्न है। वैसे तो सामान्य रूप में यही देखा जाता है कि समय के बिना कुछ होता नहीं है, पर महाप्रलय में तो समय बीत जाता है। जब सृष्टि का प्रलय होता है, समय की अवधि बीत जाती है और जो ब्रह्म है वह तब भी रहता है, इसीलिए काल को ब्रह्म का रूप नहीं कह सकते। चूंकि वैशेषिक दर्शन के आचार्य इस बात को समझ नहीं पाए कि यहाँ काल का तात्पर्य क्या है। जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि मध्यकाल में शिक्षा का बहुत लोप हो चुका था। सोचिए, जिस जो हरिद्वार के कुंभ के मेले में दर्शन का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं वो इस तरह की बात कर रहे हैं। एक मान लीजिए कि छोटा सा बच्चा भी थोड़ा बहुत भी पढ़ा लिखा होगा, वह भी समझ सकता है कि ब्रह्म को काल नहीं कहा जा सकता है, वह तो काल से परे है। लेकिन ये आचार्य होकर के इस बात को नहीं समझ पा रहे हैं। अब जब श्री जी ने ऐसा प्रश्न किया तो वैशेषिक दर्शन के आचार्य पीछे हट गए और योग दर्शन के आचार्य आगे आए और योग दर्शन के आचार्य क्या कहते हैं कि श्री जी को कह रहे हैं कि जो ब्रह्म है वह सर्वव्यापक है, इस संसार के कण कण में व्यापक है। ये संसार ही यही भवन ब्रह्म को लेखो, व्यापक इत ही है तुम देखो। इस संसार में ही ब्रह्म व्यापक है, कण कण में व्यापक है। लेकिन अब ये क्या दृष्टांत दे रहे हैं, जैसे हम दूध दोहते हैं ना, तो दूध में घी जो होता है वो व्यापक होता है, लेकिन दूध से घी निकालने की एक प्रक्रिया होती है ना, हम उसको जमाते हैं, फिर मथते हैं, बिलोते हैं, फिर उसको गर्म करते हैं घी के रूप में, पहले मक्खन से घी में। तो यहाँ पतंजलि दर्शन के आचार्य कह रहे हैं, योग दर्शन के आचार्य, कि वैसे तो सृष्टि के कण कण में ब्रह्म है, पर योग के द्वारा मथना पड़ता है। जो योग दर्शन है, योग दर्शन पुरुषार्थ के विषय में बताता है। इस संसार के सृष्टि के निर्माण में जो भी पुरुषार्थ लगा, क्योंकि पुरुषार्थ के बिना तो कुछ हो नहीं सकता है, तो जो योग दर्शन है वह पुरुषार्थ के साथ साथ में ज्ञान के विषय में बात करता है, प्रयोजन के विषय में बात करता है कि सृष्टि बनाने का प्रयोजन क्या है, और आत्मा के विषय में अथवा चेतन के विषय में, ब्रह्म के विषय में भी खुलकर बात करता है। अब यहाँ दर्शन के आचार्य कह रहे हैं, योग दर्शन के, कि योग के आठ अंग होते हैं, उन आठ अंगों के द्वारा हमें मथना पड़ता है। कैसे कहते हैं, पिंड माही आठ अंग लेके खोज कीजिए जब चित्त देके। ब्रह्म इस शरीर में ही है, संसार के कण कण में भी है, पर आठ अंगों का सहारा लेकर के, योग के आठ अंग हैं, इसको अष्टांग योग कहा जाता है, उनके, उनका सहारा लेकर के जब हम खोजते हैं तब हम उसको पा सकते हैं। नाड़ी चक्र शोधिए जब ही, जब हम योग की क्रियाओं से नाड़ियों और चक्रों का शोधन करते हैं, मतलब जब इसकी सफाई करते हैं, उसको शुद्ध करते हैं, मिले ब्रह्म आप में तब ही, तो आपके अंदर ही ब्रह्म मिल जाता है। अब थोड़ा सा योग के विषय में समझते हैं। देखिए, इस दुनिया में जितने भी मत मतांतर संप्रदाय हैं, जितने भी, केवल हिंदुओं की मैं बात नहीं कर रहा, केवल यहाँ योग दर्शन के आचार्यों की बात नहीं कर रहा, सभी मत के लोग किसी न किसी रूप में योग से जुड़े हुए हैं।
क्यों? योग का तात्पर्य होता है योगस चित्त वृत्ति निरोध, चित्त के वृत्तियों का निरोध करना, उसको रोकना अथवा हटाना या समाप्त करना, ये योग कहलाता है। सभी मत किसी न किसी रूप में इसको मानते हैं और जब हम योग के आठ अंगों को समझेंगे तब भी हम समझ जाएंगे कि योग कहीं ना कहीं सबसे कैसे जुड़ा हुआ है। कोई ध्यान को भले ही न मानता हो पर व्यायाम को तो करना चाहता है शरीर के स्वस्थ रहने के लिए। प्राणायाम को तो आजकल काफी लोगों ने जानना मानना शुरू किया है। इसी तरह से यम नियम को हर कोई मानता है, यम नियम को कोई नकार ही नहीं सकता है। कोई भी हो, हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो, बौद्ध हो, जैन हो या फिर कोई नास्तिक भी हो, इसको नहीं नकार सकता है। इसीलिए योग का महत्व है, पर सही ढंग से समझें तो हम और आगे बढ़ पाते हैं। देखिए, सबसे पहले जो शरीर के शोधन की बात की जा रही है कि नाड़ी चक्र शोधिए जब हैं, तो वे छह कर्म होते हैं, षट कर्म बताया जाता है। उसमें क्या क्या आता है ध्यान से समझना, अगर कोई योग के बारे में पूछे या किसी को बताना हो चितवनी के विषय में तो आपको काम आएगा। जो षट कर्म है वो है नेति, धोती, नौली, बस्ती, त्राटक और कपालभाति। नेति का तात्पर्य होता है कि जैसे नेति दो प्रकार के होते हैं, एक होता है जल नेति और दूसरा होता है सूत्र नेति। जल नेति का तात्पर्य है कि एक पात्र आता है, बर्तन आता है, प्लास्टिक का भी आजकल मिल रहा है, वैसे तांबे का भी होता है, स्टील का भी होता है, जिसमें से हम आ, नाक के एक छेद में पानी डालते हैं और झुक करके दूसरे छेद से निकालते हैं। इसी तरह से दूसरे छेद से डाल करके फिर वापस निकालते हैं। इससे क्या होता है, इस क्षेत्र में जितना भी मैल अथवा कफ इत्यादि जमा हुआ है, प्राणायाम करने के लिए तो नेति का यह लाभ है। दूसरा सूत्र नेति में क्या करते हैं कि धागा होता है या फिर आजकल रबर के भी मिलने लगे हैं, इतना लंबा, लगभग एक फीट लंबा धागा होता है, इधर से नाक से डालते हैं और अंदर से मुंह से निकाल करके उससे नाक की सफाई करते हैं। क्यों? आगे प्राणायाम करना है उसके लिए, ठीक है। तो ये नेति हो गया। उसके बाद धोती होता है। धोती क्या होता है कि जो सूती होता है ना, सूती का पतला कपड़ा होता है, लगभग इतना मोटा, मोटा नहीं मतलब इतना चौड़ा और कम से कम भी डेढ़ दो मीटर लंबा होता है। उसको अच्छे से पहले तो गर्म पानी में, नमक वाले पानी में साफ किया जाता है ताकि उसके सारे बैक्टीरिया मर जाएं। फिर उसको धीरे धीरे करके खाया जाता है, धोती को, कपड़े को मुंह के माध्यम से निगला जाता है। थोड़ा सा हिस्सा बाहर निकालना होता है और धीरे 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 पूरा वापस निकाल लेना होता है। इसको धोती कहते हैं। इससे क्या होता है? आंतों की सफाई। ये हठ योग की क्रिया में आता है। मैं ये नहीं कह रहा कि आप इसको करना ही, पर मैं बता रहा हूं सामान्य जानकारी के लिए। तो ये धोती कहलाता है। उसके बाद आता है नौली। नौली किसको बोलते हैं? आप लोगों ने कभी-कभी वो बाबा रामदेव जी को योग करते हुए देखा होगा टीवी में, वो पेट को छोटा करके घुमाते हैं ना, दाईं तरफ बाईं तरफ, उसको नौली कहा जाता है। उसकी विधि होती है, जिस गुरु को आता है उसी से आप सीख सकते हैं, हर किसी से टीवी में देख करके सीखना भी नहीं चाहिए। और तीसरा है बस्ती। बस्ती कहते हैं जिसको आजकल आम बोलचाल की भाषा में एनीमा कहा जाता है। कभी किसी को कब्ज की समस्या होती है तो मलद्वार के तरफ से पानी दिया जाता है और फिर वहीं से निकाला जाता है पेट को भीतर बाहर करके, जिससे कि आंतें साफ हो जाए, उसको बस्ती कहा जाता है, एनीमा। और त्राटक होता है। त्राटक किसे बोलते हैं? किसी एक स्थान पर दो तरीके से, एक तो या तो सफेद दीवार हो उसमें कोई बिंदी बना देते हैं और उसमें एक टक देखते रहते हैं, अथवा कोई व्यक्ति मोमबत्ती जलाता है, कैंडल, और उसमें एक टक देखते रहते हैं। कहते हैं कि इससे सम्मोहन की विद्या सिद्ध होती है, ऐसा बोलते हैं कुछ लोग। तो लगातार वैसे एकाग्रता होती है, सम्मोहन का तो मुझे पता नहीं, पर एकाग्रता के लिए ये हठ योग में, ये षटकर्म में आता है। और उसके बाद आता है कपालभाति। हम कपालभाति को प्राणायाम के रूप में लेते हैं ना, तो ये कपालभाति जो है ये हठ योग के छह कर्म में आते हैं, छह क्रिया योग में। इससे शरीर की शुद्धि होती है, इन सभी क्रियाओं से शरीर की शुद्धि होती है। अब जो योग के आठ अंग हैं वो अलग हैं इससे। योग के आठ अंग कौन कौन से हैं? यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि। अब इसको एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले यम किसे कहा जाता है? यम के पांच लक्षण होते हैं। मैंने पहले ही कहा कि यम और नियम को कोई नकार ही नहीं सकता है। यम के पांच लक्षण होते हैं: अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह। अहिंसा किसको बोलते हैं? मन, वचन और कर्म से किसी को भी पीड़ा न पहुंचाना, किसी को भी दुख न देना, इसको कहते हैं अहिंसा।
इसी तरह से यम के पांच लक्षणों में से एक है। दूसरा है सत्य। सत्य तो पता ही है हमें, है ना, धर्म के लक्षणों में भी सत्य आता है। तीसरा है अस्तेय। अस्तेय मतलब चोरी न करना। चौथा है ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य की तो कल व्याख्या हो चुकी है, तो मुझे लगता है कि दोबारा नहीं करनी है। जो लोग कल नहीं आए थे आप यूट्यूब से कल के दिन की चर्चा देख लेंगे तो समझ में आ जाएगी। और पांचवा है अपरिग्रह। अपरिग्रह का तात्पर्य है कि जितनी आवश्यकता है उससे ज्यादा का संग्रह न करना, उसको अपरिग्रह कहते हैं। और आज समाज में ये एक चीज नहीं है, जो व्यक्ति जितना परिग्रही होता है, संग्रह करने की प्रवृत्ति रखता है, वो उतना ही दुखी होता है। हम संग्रह क्यों करते हैं? हम सोचते हैं कि हमारी आने वाली पीढ़ी आराम से खा सके। होता क्या है अमूमन इंसान क्या सोचता है, आप में से सभी लोगों ने बचपन में दुख देखा होगा। ये छोटे बच्चों की मैं बात नहीं कर रहा हूं, जो बड़े लोग हैं, आपने बचपन में कष्ट देखा होगा। तो जब आप माता-पिता बनते हैं शादी करके, तो आप सोचते हैं कि हमने जो दुख झेला है हमारे बच्चों को वो दुख न दिया जाए। पर इससे क्या होता है? इससे उल्टा होता है। होता क्या है, एक अंग्रेजी में एक कहावत कही जाती है कि tough time creates strong man, strong man creates easy time, easy time creates weak man and weak man creates tough time. इसका अर्थ क्या है कि दुखद परिस्थिति में, विकट परिस्थिति में मजबूत व्यक्तित्व का निर्माण होता है। जब व्यक्ति मजबूत बनता है तो वह अपने समय को अच्छा बनाता है, मतलब परिश्रम करके। जब अच्छा समय आने लगता है उसके बाद जो व्यक्ति पैदा होता है वह कमजोर बनता है, क्योंकि उसको सारी संपत्ति मिली है। और जब वह व्यक्ति कमजोर बनता है तो आगे आने वाला समय फिर से कठिन हो जाता है। ठीक है, अरब के एक शेख ने अपने इंटरव्यू में कहा था, अभी कुछ दिन पहले की घटना है, वो कहता है कि मेरे जो दादाजी थे वो ऊंट पर चला करते थे, मेरे पिता सामान्य गाड़ी में चलते थे, मैं फरारी में चलता हूं, मेरा बेटा भी फरारी में चलेगा, लेकिन मेरा पोता फिर से ऊंट पर चलना शुरू करेगा। क्यों? इसी उदाहरण को ध्यान में रखते हुए। तो हमारे संतों ने, साधुओं ने कहा, पूत सपूत तो क्यों धन संचे, पूत कपूत तो क्यों धन संचे। दोनों में अगर आपका बच्चा सपूत है, अच्छा है, उसके लिए भी धन संचय करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि वो खुद इतना लायक है कि अपने लिए कर सकता है। और यदि कपूत है फिर तो आपने यदि संचय किया भी होगा तो वो दारू में, जुए में उड़ा करके खत्म कर देगा, तो वहां भी बचाने का कोई मतलब नहीं। हाँ, इतना होना चाहिए, जैसा कि कबीर जी कहते थे ना, साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, मैं भी भूखा ना रहूं साधु ना भूखा जाए। आज इस अपरिग्रह को कोई भी व्यक्ति नहीं समझ पाया है, इसलिए अध्यात्म की तरफ कोई बढ़ता ही नहीं है। जो जितने लोग कहते हैं ना कि हमारे पास समय नहीं है, उन सब का मूल कारण है परिग्रह। क्योंकि समय क्यों नहीं है? ये काम भी करना है, वो काम भी करना है, ये बिजनेस भी करना है, ये जॉब भी करना है, ओवर टाइम भी करना है, इधर से भी कमाना है, उधर से लूटना है, खसोटना है, सबका मूल है परिग्रह। तो अपरिग्रह को पांच यमों में से एक यम बताया है। इनमें से किसी का भी यदि हम पालन नहीं करते, कोई एक भी बिगड़ता है तो आगे की कड़ी खत्म हो जाती है। इसी तरह से ये पांच यम हो गए, आगे है पांच नियम। पांच नियम है शौच, संतोष, स्वाध्याय, तप और ईश्वर प्रणिधान। शौच किसको बोलते हैं? शौच का मतलब है सफाई अथवा पवित्रता। यहाँ पवित्रता का मतलब ऐसा नहीं कि हम नहा रहे हैं नदी में जा करके, बाथरूम में जा करके, साबुन, शैम्पू, बॉडी वॉश, लोशन लगा करके, इसको शौच नहीं कहेंगे। ये शरीर की सफाई है। लेकिन यहाँ शौच का मतलब क्या है? अद्भि गात्राणि शुद्ध्यन्ति मनः सत्येन शुद्ध्यति विद्या तपोभ्याम भूतात्मा बुद्धि ज्ञानेन शुद्ध्यति। जल से शरीर की शुद्धि होती है, सत्य का पालन करने से मन की शुद्धि होती है, विद्या और तप से जीव की शुद्धि होती है अथवा जीवात्मा की शुद्धि होती है, और बुद्धि की शुद्धि होती है ज्ञान के द्वारा। तो इनका शुद्धिकरण करना, अंतस्करण को शुद्ध रखना, ये शौच है। उसके बाद है संतोष, जो दूसरा नियम है संतोष। संतोष का मतलब क्या हो गया कि जो हमारे पास सामान्य परिश्रम से उपलब्ध है उसमें संतुष्ट होना तथा दूसरे की लालच न करना। जो संतोष का पालन नहीं कर सकता वो अपरिग्रह से भी छूट जाता है। इसलिए मैंने कहा ना, सब एक दूसरे के पूरक हैं। और तीसरा है तप। तप किसको बोलते हैं? द्वंद्वम सहनम तपः। अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए अनुकूल और प्रतिकूल दोनों परिस्थिति में समानता बनाए रखना, बैलेंस बनाए रखना, उसको तप कहते हैं। द्वंद्व कौन कौन से हैं? सुखे दुखे समम कृत्वा लाभ अलाभो जया जयो। सुख में दुख में, लाभ हानि में, मान अपमान में, जय पराजय में, इन सब में समान रहने को कहा जाता है धैर्य। तो ये जो तप है यह है द्वंद्व सहन करना। आप मान लीजिए कि क्योंकि यहाँ बात हो रही ना साधना की, आप साधना के मार्ग में लगेंगे, योग के मार्ग में लगेंगे और लगते लगते कोई ऐसी परिस्थिति आ गई कि विचलित हो गई तो योग से आप वापस पतित हो जाएंगे, फिर से आपको जीरो से शुरुआत करनी पड़ेगी। तो वहां धैर्य बनाए रखना ही तप है। अब आगे है, अगला है स्वाध्याय। स्वाध्याय का तात्पर्य ये नहीं कि हम कोई ऐसी नोवेल लेकर के, उपन्यास लेकर के, कहानी लेकर के बैठे हैं, उसको स्वाध्याय नहीं कहा है यहाँ पर। वो भी एक तरह से अध्ययन ही है, पर यहाँ आत्मा का कल्याण कराने वाले ज्ञान का अध्ययन करना स्वाध्याय कहलाता है। वेद, दर्शन, उपनिषद हमारी वाणी है, बीतक है, और साधुओं की, संतों की जीवनी है जिससे हमें कोई लाभ हो, ऐसी जीवनी को पढ़ना, ऐसे ग्रंथों को पढ़ना, ये स्वाध्याय कहलाता है। और पांचवा जो नियम है वह है ईश्वर प्रणिधान। ईश्वर प्रणिधान का तात्पर्य क्या है? सर्वस्व समर्पण, परमात्मा के प्रति सर्वस्व समर्पण। इसका तात्पर्य यह है कि इस संपूर्ण सृष्टि को उसका बनाया हुआ मान करके, इस शरीर को भी उसकी सर्वश्रेष्ठ कृति मान करके, इससे जो भी कर्म करे निष्काम कर्म करना तथा इसके फल की लालसा न करना, ये ईश्वर प्रणिधान में आता है। जो ईश्वर प्रणिधान करेगा उसका अपरिग्रह भी स्वतः ही सिद्ध हो जाएगा, उसकी अहिंसा भी सिद्ध हो जाएगी, तप इत्यादि, धैर्य इत्यादि सब सिद्ध हो जाएगा। हम कहते हैं ना, अर्जी में तो कहते हैं, पिया तुम हो तैसी कीजियो कि राजी आपको जैसा करना है, ज्यों जानो त्यों रखो धनी तुम्हारी में। और एक बार कुछ भी थोड़ा सा भी कष्ट आया तो बोलते हैं राजी राजी ऐसा वाला तो नहीं चाहिए था, फिर तुरंत मेहर सागर का पाठ करना शुरू कर देते हैं कि राजी मेहर सागर पढ़ते हैं, दुख को हटा दीजिए। उसी मेहर सागर में लिखा है दुख आए सुख आवत तो मेहर खोलत नजर, और हम दुख आने पर सुख प्राप्त करने के लिए मेहर सागर का पाठ करते हैं। बताइए, ईश्वर प्रणिधान का तात्पर्य है कि जो कुछ भी हमें उपलब्ध हो रहा है वह भी ईश्वर की कृपा से, परमात्मा की कृपा से, और जो नहीं भी हो रहा है तो वो भी परमात्मा की कृपा है। ऐसा मानकर अपने लक्ष्य के प्रति अडिग रहना, दृढ़ रहना, यह ईश्वर प्रणिधान है। तो ये यम और नियम हो गए। फिर आते हैं आसन और प्राणायाम। आसन किसको कहते हैं? वैसे तो स्थिरम सुखम आसनम कहा गया है, जिसमें आप स्थिरतापूर्वक सुखपूर्वक लंबे समय तक बैठ सके उसको आसन कहते हैं। पर यहाँ दो प्रकार के आसन हैं।
एक तो ध्यान वाले आसन और एक व्यायाम वाले आसन। व्यायाम वाले आसन में क्या है, बॉडी को स्ट्रेच करने के लिए, स्वस्थ रखने के लिए, जिससे कि ध्यान वाले आसनों में मदद मिल सके। तो पहले शरीर को गर्म किया जाता है, उसके बाद में स्ट्रेच किया जाता है ताकि हम लंबे समय तक बैठ सके, वो व्यायाम आसन हो गए। और जब हम बैठना शुरू कर दिए, पद्मासन, सुखासन, सरलासन, स्वस्तिकासन इत्यादि में, जिसमें भी हमें सुविधा हो उस पर हम ध्यान में बैठना शुरू करते हैं, तो उनको हम आसन कहते हैं। तो ये जो यम, नियम और आसन है, ये ध्यान के लिए ही है मूल रूप से। और चौथा है प्राणायाम। प्राणायाम किसको बोलते हैं? प्राण कहते हैं श्वास को। यहाँ पर प्राण श्वास के लिए कहा गया है। तो श्वास को लेना छोड़ना ये प्राणायाम है। अब सोच रहे होंगे कि हम तो इसका मतलब चौबीसों घंटे प्राणायाम करते रहते हैं, ऐसा नहीं है। प्राणायाम की विधि होती है। प्राणायाम के तीन प्रकार हैं, पूरक, रेचक और कुंभक। पूरक का तात्पर्य होता है सांस अंदर भरना, रेचक का तात्पर्य होता है बाहर निकालना, और कुंभक का तात्पर्य होता है रोके रखना। अब रोके रखते हैं दो प्रकार से। जब हम सांस अंदर लेकर के रोके रख रहे हैं, हम प्राणायाम करते हैं ना कभी, कोई तो करता ही होगा कभी ना कभी। हमने सांस अंदर ली और रोके रखा। कोरोना के टाइम में सबने किया अपना अपना फेफड़ा चेक करने के लिए। तो जो श्वास अंदर भर के रोके रखा उसको बोलते हैं आभ्यंतर कुंभक, और बाहर निकाल करके रोके रखा उसको कहते हैं बाह्य कुंभक। इसी को अलग-अलग तरीके से, अलग-अलग गति से जब हम करते हैं, एक नाक नाक से लेकर के दूसरे नाक से हम छोड़ रहे हैं, यदि दाएं नाक से ले श्वास लेकर के बाएं नाक से छोड़ रहे हैं उसको सूर्यभेदी प्राणायाम बोलते हैं, बाएं से लेकर दाएं से छोड़ रहे हैं उसको चंद्रभेदी प्राणायाम बोलते हैं। फिर दाएं से लेकर बाएं से छोड़ते हैं, वापस बाएं से लेते हैं, दाएं से छोड़ते हैं। इस प्रक्रिया को निरंतर करते हैं तो उसको हम अनुलोम विलोम कहते हैं। फिर इसी प्रक्रिया को जब हम जीभ को ऊपर की तरफ मोड़ करके लंबी सांस लेकर के अंदर आभ्यंतर कुंभक करके ओम की ध्वनि का लंबे समय तक उम करके उच्चारण करते हैं तो उसको हम भ्रामरी प्राणायाम बोलते हैं। तो ऐसे प्राणायाम की अलग-अलग क्रियाएं बाद में ऋषियों ने बनाई है या बाद में योगियों ने बनाई है। वास्तव में पतंजलि मुनि ने ये कपालभाति, अनुलोम विलोम, भस्त्रिका इत्यादि को प्राणायाम की श्रेणी में नहीं रखा है। उन्होंने मूल रूप से पूरक, रेचक और कुंभक ही बताया है। बाद में जो व्याख्याकार हुए उन्होंने अपने अपने प्रयोग के हिसाब से, लाभों के हिसाब से उनका नाम और उनकी प्रक्रिया बताई है। तो ये प्राणायाम हो गया। अब तक के जितने भी योग हैं, यम, नियम, आसन और प्राणायाम, ये कहीं ना कहीं बाह्य योग है। और आभ्यंतर योग में क्या आता है? प्रत्याहार, धारणा, ध्यान तथा समाधि। क्योंकि अब समय पूरा हो चुका है, कल की चर्चा में हम सुनेंगे कि प्रत्याहार किसे कहा जाता है, कैसे किया जाए, धारणा किसको कहते हैं, ध्यान किसे कहते हैं। हम तो आंख बंद करके बैठने को ध्यान कहते हैं, वो तो अभी आसन हो रहा है। ध्यान तो उसको कहते हैं, मैं अभी एक वाक्य में अगर बताऊं तो कहते हैं तत्र प्रत्ययकतानता ध्यानम, निरंतरता जिसमें हो वो ध्यान है। चित्त की वृत्ति की निरंतरता हो कुछ समय के लिए, और वही जब लंबे समय के लिए लग जाए तो उसको समाधि कहते हैं। फिर उस समाधि के मार्ग में नौ प्रकार की बाधाएं हैं। हम सुंदर साथ की चितवनी नहीं लग रही है ना, कारण क्या है उसमें? तो वो नौ प्रकार की बाधाएं हैं। वो बाधाएं कौन कौन सी है, उन बाधाओं को दूर किस तरह से किया जा सकता है, और उसके बाद फिर हमारी एक, एक और वेदांत दर्शन रह रहा है, और उसके बाद फिर निजानंद संप्रदाय की जो पद्धति है उसको हम सुनेंगे कल। अब समय पूरा होता है, चौपाई दोहराइए। आठ अंग योग के जेही, नाम कहत हो तिनके एही। आसन प्राणायाम जो कहिए, प्रत्याहार धारणा लहिए, प्रत्याहार धारणा लहिए। बोलो श्री प्राणनाथ, बोलो श्री सदगुरु महाराज। प्रणाम।